नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्कर आनंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। देखिएगा, अगर हम हथेली की आकृति देखते हैं या हथेली की रंगत देखते हैं तो निश्चित रूप से इसकी रंगत बहुत सुंदर है, आंखों को सुकून देने वाली है। तो आगे ये स्थिति आ रही है कि आपका जीवन बहुत अच्छा भाग्यशाली रहेगा, भाग्य की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी और आप अपने जीवन काल में अच्छा खासा लुत्फ उठाएंगे। बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, मेहनत करने में कहीं भी कोई कायरता नहीं रहेगी और अपने मेहनत के दम पे आप सर्वथा सफल होंगी, ये स्थिति यहाँ पे दिख रही है। लेकिन बहुत बड़ी कमी भी आपकी हथेली में है। दो कमियां खासकर बहुत ज़्यादा हैं, इनको ठीक करना बहुत ज़रूरी है। देखिएगा, एक तो ये आपकी तर्जनी की उंगली है, इसके नीचे वाला जो हिस्सा है ये बृहस्पति का पर्वत है, ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है। ये देखेंगे आप तो शनि की तरफ झुक रखा है और मंगल से एक रेखा आती हुई और हृदय की रेखा में यहाँ पे जा रही है, मिल रही है, आगे नहीं बढ़ रही है। और यहीं से एक रेखा निकल करके इस प्रकार से और यहीं से एक रेखा निकल करके इसको यहाँ पे जोड़ रही है और कहीं ना कहीं इस प्रकार का निशान बना रही है। इसका रिश्तों पे विशेष प्रभाव पड़ता है और खराब प्रभाव पड़ता है। जब बृहस्पति शनि की तरफ देख रहा होता है तो परिवार को लेके चिंताएं देता है, तनाव देता है। और जब इस प्रकार के हृदय रेखा में स्थिति बनती है तो रिश्ते बहुत ज़्यादा बिगड़ जाते हैं। और जब मंगल क्षेत्र से ये रेखा हृदय की रेखा में मिल जाती है तो व्यक्ति का जो दाम्पत्य जीवन है वो बहुत ज़्यादा अनबैलेंस हो जाता है, खराब हो जाता है और वो रिश्ता टिकना मुश्किल हो जाता है जीवन में। इस रिश्ते का सुख व्यक्ति को नहीं मिल पाता है। तो वर्तमान में स्थिति ये दिखाई दे रही है जिससे आपका रिश्ता हो चुका है वो आपके लिए शायद बना ही नहीं है।
स्पष्ट तौर पे आपकी हथेली कह रही है कि ये रिश्ता कहीं ना कहीं जो है आपके लिए नहीं बना है। अगर आप इस रिश्ते से निकल जाती हैं और आगे जो आपका रिश्ता बनता है वो आपके लिए जहाँ बहुत अच्छा सुखदायी रहेगा, आपका डेवलपमेंट है, आपके जीवन की खुशियाँ हैं, आपके जीवन का उत्साह है, उसको बढ़ाएगा ही नहीं बल्कि एक चरमोत्कर्ष स्थिति में भी पहुंचाएगा। तो मैं उपाय दे दूंगा जिससे एक सरल तरीके से आप इस रिश्ते से बाहर आएं और अपने जीवन में मजबूती लेकर के अपने जीवन को खुशहाल बनाएं, शानदार बनाएं और निश्चित तौर पे उसका फायदा उठाएं। दूसरी चीज देखिएगा, एक रेखा यहां से आके चंद्रमा की ओर आ रही है। ये बहुत सारे पहलुओं को दिखाता है। एक तो कुछ ऐसे पहलू होते हैं कि जो मेल और फीमेल के बीच रिश्ता रहता है, उस रिश्ता का जो चमत्कर्षक जो सुख होता है, उस सुख को ये जातक नहीं पाता है। और कहीं ना कहीं जीवन में कई बार सब कुछ होते हुए कुछ खालीपन ऐसे लोगों को लगता है, संतुष्टि की जिसको कमी कहते हैं वो ये दिखाती है। और धन के मामले में भी ये जीवन में संघर्ष कराती है और सफलता की स्थिति को छीन करने की ये कोशिश करती है। तो इस रेखा को भी अच्छा नहीं माना जाता है। और फिर यहाँ पे क्रॉस हो तो ये मन को खराब करती है। ऐसे में जो मानसिक रूप है व्यक्ति को, मन को गड़बड़ करती है, मानसिक परेशानी देती है व्यक्ति को। कई बार बहुत ज़्यादा भावुकता आ जाती है, कई बार इमोशनली ऐसे व्यक्ति परेशान हो जाते हैं, मन अच्छा नहीं रहता है और इसका प्रभाव आपकी सफलता पे भी पड़ता है। और कहीं ना कहीं सारी चीज़ें होने पे डिप्रेशन की स्थिति आने बैठ जाती है। तो इसका उपाय करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे देखिएगा, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों को देख करके, उसका उपाय देख करके मैं कुछ चीज़ें और देख रहा हूँ। ये मणिबंध जो होता है, ये कलाई का ये क्षेत्र है जिसको हम मणिबंध प्रदेश कहते हैं, ये अपने आप में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। इसमें जो ये पहली लकीर है, ये लकीर सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है। इसकी लकीर के ऊपर डिपेंड करता है आपकी बाकी हाथ की रेखाएं क्या फल देने वाली होती हैं। और ये आपकी स्वास्थ्य की रेखा कहलाती है, आरोग्य की रेखा कहलाती है और तंदुरुस्ती की रेखा कहलाती है। ये अगर रेखा देखें वैसे बहुत सुंदर है, बहुत अच्छी है, लेकिन आप यहाँ पे देखेंगे बहुत सारी रेखाएँ इसको छिन्न भिन्न करने की कोशिश कर रही है। तो अभी कम से कम आपको कुछ सालों तक, तीन से चार साल तक आपको अपने स्वास्थ्य का जो मामला है, आरोग्य का मामला है और तंदुरुस्ती का मामला है, इसका विशेष ध्यान रखना है। और इसका ध्यान कैसे रखेंगे देखिएगा, आपको स्वास्थ्य में, आरोग्य में और तंदुरुस्ती में कोई प्रॉब्लम ना हो, आपका स्वास्थ्य भी ठीक रखे, आपका आरोग्य का स्तर भी ठीक रखे और आपकी तंदुरुस्ती भी बरकरार रहे। तो इसके लिए आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया, दिव्य योग ध्यान क्रिया, मानी एक प्रकार का योगा, एक प्रकार का मेडिटेशन और आपके जो सात मेजर चक्र हैं, पंच महाभूत हैं, पाँच तत्व हैं, वो एक सीध में रहे और एक बहुत अच्छा फल दें आपको। इसके लिए मैं आपको दिव्य सूर्य क्रिया और दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं, इसको जरूर करें, आपको लाभ होगा। दूसरी अगर रेखा आप देखेंगे तो ये रेखा बहुत अच्छी है, लेकिन जो बैलेंस इसका होना चाहिए वो कम है और साथ-साथ में ये रेखा आपकी करियर और धन की रेखा से संबंध रखती है और आपकी करियर और धन की रेखा देखिएगा टूट टूट कर आगे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। धन और करियर की रेखा अच्छी नहीं मानी गई है इस प्रकार की, ठीक है ना। और ये रेखा है संपत्ति रेखा और धन रेखा, दोनों रेखाएँ अनबैलेंस है, ठीक है ना। तो जो संपत्ति का लाभ आपको मिलना चाहिए, जो आपके करियर में स्टेबिलिटी आनी चाहिए, एक शानदार करियर आपको मिलना चाहिए और जो धन की स्थिति स्ट्रांग होनी चाहिए, स्टेबल होनी चाहिए, वो यहाँ पे नहीं दिखाई दे रही है। इसके लिए बहुत ज़्यादा संघर्ष दिखाई दे रहा है, बहुत ज़्यादा जो है चीज़ें बिखराव की स्थिति में दिखाई दे रही हैं। अब इस चीज़ को कैसे ठीक करें, देखिएगा करना तो पड़ेगा, अगर नहीं करेंगे उपाय तो गारंटी नहीं है आप सफल होंगे। जो वास्तविक सफलता है, सफल कई प्रकार के होते हैं, केवल एक जॉब मिलना और पैसा कमाना जीवन की सफलता को नहीं दिखाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। यहाँ पे सफल होने के लिए आपको दिव्य सूर्य क्रिया, दिव्य योग ध्यान क्रिया तो करनी है, बहुत छोटी है, बहुत सरल है, बहुत पावरफुल है, लेकिन साथ-साथ में एक रात्रि के समय का महालक्ष्मी का उपाय दूँगा जो आपका करियर और आपका जो धन का मामला है उसको स्ट्रांग बनाए और जिससे उसकी पावर जब बढ़ेगी तो निश्चित ही जो है कम सफल, कम मेहनत में बड़ी सफलता आप हासिल करेंगे। यहाँ पे तीसरी रेखा है, लेकिन बहुत ज़्यादा स्पष्ट नहीं, लेकिन रेखा है, इसका मतलब है आगे इसका प्रभाव जरूर पड़ेगा। ये रेखा है सुख की रेखा।
मानी आने वाले समय में आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्यों को भोगने का सुख निश्चित रूप से मिलने वाला है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। अब देखिएगा, तीन लकीरें हैं। तीन लकीरें होने का मतलब है, देखिएगा नारद पुराण में एक श्लोक है, श्लोक मैं थोड़ा बोलूँगा नहीं क्योंकि लंबा हो जाएगा, उसका अर्थ समझाना बहुत बड़ा हो जाएगा, लेकिन उसमें एक श्लोक है, उसका सिंपल मतलब है कि जिस स्त्री की हथेली में, खासकर बाम हस्त में, बाईं हथेली में, लेफ्ट हैंड में, मणिबंध में, कलाई में तीन स्पष्ट लकीरें हों, तो ये स्त्री लक्ष्मी के समान होती है। जैसे लक्ष्मी सर्वगुण संपन्न है ने, सबको जरूरत है ने, और वो दिव्य है ने, उसका आकर्षण पूरी दुनिया, दुनिया तो मोहित है, सभी पूरा वर्ल्ड उसी पे आश्रित है, चाहे वो महिला है, पुरुष है, बच्चे हैं, आपके बड़े-बड़े संस्थान हैं, सब इसी पे मोहित है। तो ये जो, जो है फीमेल होती हैं, ये इतनी भाग्यशाली होती हैं कि लक्ष्मी से इनकी तुलना की गई है। इससे बड़ी कोई चीज है नहीं है। मतलब भाग्य लेकर के ये आती हैं इस दुनिया में, ठीक है ना। लेकिन जब ये स्पष्ट हो तभी इसका फल मिलता है। और कहा गया है कि इसका, इनका जो पूर्व जन्म है उसमें इन्होंने बहुत अच्छे पुण्य अर्जित किए हैं, जिससे इनका प्रारब्ध एक शानदार स्थिति का रहा है और उसका प्रभाव जीवन के पड़ेगा, लेकिन देर से पड़ेगा, क्योंकि अभी कम से कम अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये तीन से चार वर्ष, चौथी वर्ष में ये कम से कम अपना फल देना शुरू करेंगे। माने आपके जीवन काल के जो ठीक चार वर्ष के बाद का समय है वो शानदार रहने वाला है। उसमें बड़ी सफलताएँ आप हासिल करने वाली हैं और आपका जीवन पीक पे जाने वाला है। चाहे करियर का मामला है, चाहे धन का मामला है, चाहे जो है पारिवारिक सुख का मामला है, स्वास्थ्य का मामला है, सामाजिक जीवन का मामला है, शानदार रहने वाला है। अभी इसमें देखेंगे तो कलर बहुत शानदार है, आकर्षित करने वाला कलर है। इसका मतलब है कि भाग्यशाली व्यक्तित्व आ रहा है, भाग्य आपका चरम सा, साथ देने वाला है। लेकिन अभी बहुत सारी रेखाएँ भी हैं।
अब ये रेखाएँ क्या कह रही हैं कि अभी तीन से चार वर्ष तक कोई ना कोई चिंताएँ भी रहेंगी, संघर्षों का सामना भी करना पड़ेगा, जीवन में उतार चढ़ाव भी आएगा और कई बार अस्थिरता भी आएगी, लेकिन घबराना नहीं है, ये लिखा हुआ है। साथ में ये भाग्य स्थान को अगर आप देखें, उसकी जो उंगली है ये पूरी तरह से झुक रखी है रिंग फिंगर की तरफ। इसका मतलब है जीवन में ध्यान रखिएगा, जो बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने पर ही आपको चीज़ों में सफलता मिलेगी और कई बार दौड़ा धोपे का काम भी करना पड़ेगा। और जिस चीज़ की आप मेहनत कर रहे हैं उसमें पूरा फोकस रखिएगा। एकाग्रता की कमी है, एकाग्रता को बढ़ाइएगा, मेहनत दुगनी कर लीजिएगा अगर सफल होना है। इस बात को आपका हथेली दर्शा रही है, ठीक है ना। अब आपके प्रश्नों को ले लेते हैं। पहला प्रश्न आप लिख रही हैं, सरकारी नौकरी के प्रयास पिछले छह साल से कर रही हैं आप, लेकिन सफलता आपको ज़्यादा नहीं मिल पाई है। देखिएगा, सरकारी नौकरी के लिए कुछ चीज़ें हथेली में शानदार होनी चाहिए। कहीं ना कहीं आपका करियर और जो धन की रेखा है ये छिन्न भिन्न अवस्था में ना हो, या तो हो ही नहीं या हो तो स्पष्ट हो। और दूसरा, आपका जो सूर्य का पर्वत है उसमें जो लकीर है ये तो बहुत अच्छी है, लेकिन आप देख रही होंगी कि कुछ लकीरें इनको इस प्रकार से डिस्टर्ब कर रही हैं। ये इस प्रकार से आप देख रही होंगी, चिन्ह भले ही बना रही है, लेकिन ये आपको सफलता का जो चरम सुख है उससे पीछे खींच रही है, ठीक है ना। तो सूर्य सरकार का कारक है, सूर्य विस्तार का कारक है, सूर्य प्रसिद्धि का कारक है, सूर्य धन का कारक है। तो इसका मतलब है कि जो प्रयास आपके द्वारा किए जा रहे हैं, आप उन प्रयासों में पूरी सफलता अर्जित नहीं कर पा रही हैं। जो मेहनत आप कर रही हैं, जो परिश्रम आप कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय मिलना चाहिए, जो क्रेडिट मिलना चाहिए, वो आपको नहीं मिल पा रहा है। जो मेहनत आप कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, उसका वो श्रेय क्रेडिट तो नहीं है, साथ में जो आपके अंदर क्वालिटी है, योग्यता है, उस प्रकार से चीजें उभर कर नहीं आ पा रही है, निखर के नहीं आ पा रही है। एक सहजता से, एक सरलता से जो रास्ता मिलना चाहिए किसी भी रूप में हो, वो रास्ता नहीं मिल पा रहा है। कंफ्यूजन की स्थिति, दुविधा की स्थिति, उलझन की स्थिति ये और ऊपर से पैदा कर रही है, ठीक है ना। ऐसे में यश नहीं मिल पा रहा है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक तो देखिएगा, आपको महालक्ष्मी का रात्रि का उपाय करना है, एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया करना है। थोड़ा समय और है, करीबन देखिएगा पूरा स्थिति देखें हम तो काफी समय है अभी, तीन से चार वर्षों तक आपको घबराना नहीं है, चाहे उसके बाद ही आप अच्छी स्थिति में पहुंचे। पहुंचने को आप ढाई वर्ष बाद भी पहुंच सकते हैं, पहुंचने को आप चार वर्ष बाद भी पहुंच सकते हैं, नौकरी मिल जाएगी, इसमें कोई जो है दो राय नहीं है। लेकिन अगर परिस्थितियों से हिल गए, ठीक है ना, और फोकस नहीं रखा, एकाग्रता नहीं रखी और ईश्वर के आशीर्वाद की प्राप्ति के लिए कोई मेहनत नहीं की, तो इसमें किंतु परंतु ही रहेगा, नौकरी मिलनी कठिन होगी, हो सकता ना भी मिले, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है ना। अगर चाहिए तो फोकस रखिएगा, एकाग्रता रखिएगा, मन की एकाग्रता बहुत जरूरी है, और अपनी ध्येय, अपने लक्ष्य को साध कर चलिएगा और जो उपाय हैं उनको विधिवत तरीके से करिएगा, आपको लाभ होगा। आप लिखते हैं शादी हुई है पर शादी के एक सप्ताह बाद ही हस्बैंड से विवाद शुरू हो गया है। देखिएगा, इस चीज को मैं पहले ही बता चुका हूं आपके विभिन्न पहलुओं पहलुओं को देख के। अब इस रिश्ते से निजात पाने के लिए और एक अच्छा रिश्ता आपको प्राप्त हो उसके लिए एक उपाय भेज रहा हूं, कर सकते हैं तो वो जरूर करें, आपको एक शानदार लाभ की प्राप्ति होगी और जीवन बहुत सुंदर तरीके से उभरेगा। नौकरी और वैवाहिक जीवन बताएं। नौकरी के लिए मैंने बता दिया है, वैवाहिक जीवन के लिए मैंने वास्तव में बता दिया है। तलाक का मन बना लिया है, जरूर आपने संकोच जो है तलाक ले लीजिएगा, क्योंकि मैंने पहले भी बताया ये रिश्ता आपके लिए बना ही नहीं है, ठीक है ना। ये कुछ होना था क्योंकि ग्रह स्थिति ऐसी थी, आपने इस रिश्ते का आ, अच्छा एक्सपीरियंस और बुरा एक्सपीरियंस दोनों अनुभव करने थे और जीवन में कड़वा सच को भी देखना था, इसलिए ग्रहों ने उनकी युक्ति के कारण आपको ये स्थितियां झेलनी पड़ रही है। आप लिखती हैं भविष्य में आर्थिक पारिवारिक जीवन कैसा होगा। देखिएगा, मैंने पहले ही बता दिया है, जो पहली जो है मैंने हथेली देखी उसके बाद ही बता दिया है, आपका भविष्य बहुत शानदार है, चाहे पारिवारिक रूप में देखें, चाहे आर्थिक रूप में देखें, चाहे सामाजिक रूप में देखें, चाहे स्वास्थ्य आरोग्य और तंदुरुस्ती के रूप में देखें, बहुत अच्छा है। लेकिन आपको जो सुख है, जो सुविधाएं हैं, जो ऐश्वर्य है, बहुत लेट मिल रहा है। यहाँ पे भाग्योदय की जो स्थिति आ रही है थर्टी फाइव ईयर से है, पैंतीसवें वर्ष से। लेकिन जो स्थितियां सामान्य रूप से बहाल होने की संभावना है साढ़े तीन से चार वर्ष के बाद है।
ठीक है, तब तक आपको अपने पाँव भी जमाने हैं, अपना बेसिक बेसिक जो स्ट्रक्चर है उसको खड़ा करना है, रुकना नहीं है, ठीक है ना। किस फील्ड में तैयारी करना चाहे सरकारी जॉब के लिए, देखिएगा आपका बृहस्पति अच्छे स्तर में आ रहा है, आपका शुक्र अच्छे स्तर में आ रहा है, तो मैं कहूँगा बृहस्पति से संबंधित क्षेत्रों में आप जो है प्रयास करें, चाहे वो शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे वो इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चाहे वो मेडिकल का क्षेत्र हो, चिकित्सा का, चाहे वो मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, चाहे वो वाणिज्य का क्षेत्र हो, या चाहे वो कानून का क्षेत्र हो। इन क्षेत्रों में आप बहुत ज़्यादा मेहनत करें किसी एक क्षेत्र में तो आपको बहुत बड़ा लाभ होगा और आप जो है कहीं ना कहीं कामयाबी पाएंगे। ये आपके सवाल थे, अब पुनः आपकी हथेली में लौट आते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे अगर हम देखेंगे ये उंगली आपकी पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना बनी रहेगी। चाहे कैसी भी परिस्थिति है, आराध्य के प्रति विश्वास नहीं उठाए उठेगा, विश्वास बना रहेगा और आपके अंदर दयालुता और करुणा की भावना भी जरूर विकसित होगी और उसका लाभ भी आपको अच्छा होगा। मिडिल फिंगर थोड़ा नेगेटिव प्रभाव देगी देगी जिंदगी में। ऐसे में बहुत ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता मिलेगी। कई बार दौड़ा धूपी का काम भी बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा, जो संघर्ष की स्थिति भी पैदा करेगा। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए, फैलाव हो जाए, उसकी इच्छा बहुत ज़्यादा रहेगी। यहाँ पे देखेंगे तो दोनों उंगलियां लगभग बराबर हैं और मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही हैं। धन और यश की भूख बहुत ज़्यादा है। पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत ज़रूरी हो गया है और जीवन का मुख्य लक्ष्य भी अभी यही दिखाई दे रहा है आपकी हथेली को देख के। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। धन कमाने की ललक जबरदस्त रहेगी, जीवन भर रहेगी, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है। तो कहीं ना कहीं मनी मैनेजमेंट है, कागजों का रखरखाव है, अकाउंटेबिलिटी है, फाइलिंग है और कम्युनिकेशन स्किल्स है, इसमें कमी रहेगी। इस कमी को नेचुरल तरीके से अगर पूरा कर सकते हैं तो यहाँ तक नाखून बढ़ाएं तो नेचुरल तरीके से ये कमी पूरी हो जाएगी। यहाँ पे अगर देखेंगे तो अंगूठा कह रहा है एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व आपका बना रहेगा। हृदय की रेखा की अगर हम बात करें, ये इस प्रकार से इस पर, यहाँ जा रहा है और दोनों उंगलियों के बीच में देख रहा है।
भावुकता तो रहेगी आपके अंदर, लेकिन महत्वाकांक्षाएं भी बहुत ज़्यादा रहेंगी और सोच आपकी बहुत स्ट्रांग है, बहुत आगे बढ़ने की जीवन में रहेगी। इच्छा भी एक बहुत उच्च अधिकारी बनने की रहेगी, एक बड़े स्तर तक पहुंचने की रहेगी और इसके लिए इन किन प्रकारेण जो भी आपसे हो सकता है आप करेंगे भी। ये स्थिति यहाँ पे दिख रही है। मस्तिष्क की रेखा देखें तो ये बता रही है क्रिएटिविटी बहुत अच्छी रहेगी और जो हम कहते हैं कि कल्पना शक्ति भी बहुत शानदार रहेगी। आपको लंबी और हवाई यात्राओं का अपने जीवन काल में अच्छा मौका मिलेगा। जीवन की रेखा अगर हम देखेंगे इस प्रकार से यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ जीवन का ये समय यही समय है जो आपका चल रहा है। जीवन में बहुत ज़्यादा अनबैलेंस स्थिति ये पैदा कर रहा है। इस अनबैलेंस स्थिति को बैलेंस कैसे लाना है, इसके लिए मैं बहुत शानदार उपाय दे रहा हूं, जरूर करें। आपकी अगर हम करियर और धन की रेखा देखें तो करियर और धन की रेखा अच्छी नहीं है। इसको ठीक करने के लिए आपको मैं महालक्ष्मी का रात्रि का उपाय दे रहा हूं, जरूर करें, आपको लाभ होगा। इसके बारे में हम पहले ही बता चुके हैं। यहाँ पे शुक्र का पर्वत में देखें तो वर्टिकल रेखाएं बहुत अच्छी दिखाई दे रही हैं। इसका लाभ आपको जीवन में बहुत शानदार मिलेगा। एक तो कार्य के प्रति जुझारूपन रहेगा, जिस कार्य को हाथ में ले लेते हैं जब तक पूरा नहीं होता तब तक छोड़ेंगे नहीं, और जैसे जैसे आपका अनुभव बढ़ेगा वैसे वैसे आपको अच्छे पद की भी प्राप्ति होती जाएगी, उसमें आप सफल होंगे। दूसरी बात देखेंगे तो आपका शुक्र का पर्वत बहुत शानदार है, बहुत खूबसूरत, बहुत सुंदर दिखाई दे रहा है और पीछे की तरफ झुक रहा है। घूमने फिरने की बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगी। और देखिएगा ये शुक्र एक्चुअली क्या है कि कला है, सौंदर्य है और सुंदरता है। इसके लिए इसका पुष्ट होना जरूरी है और एक सुखद जीवन जीने के लिए। आपकी हथेली में ये शुक्र सुंदर रूप में उभरा है, तेजोमय अवस्था में आप देख रही हैं, हैं। आपको ये धीरे धीरे तेजस्वी बना रहा है। आपका चेहरा भी बहुत खूबसूरत रहेगा, सुंदर होगा और सुंदरता है, आकर्षण है, ये आपके अंदर विद्यमान कराएगा हमेशा। हर परिस्थिति को हैंडल करने की क्षमता आपके अंदर जबरदस्त रूप में रहेगी। दूसरी बात है, ये आगे जाके आपको चकाचौंध स्थिति में ले आएगा, आपको यश की प्राप्ति दिलाएगा, आपकी पर्सनैलिटी को ये निखारेगा और कुछ गुणों को आपके अंदर सदा के लिए दे रहा है।
अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें आपके अंदर ज़्यादा रहेंगी और नई चीज़ों के प्रति रुझान बहुत ज़्यादा रहेगा, चाहे नए प्रकार का फैशन हो, नए प्रकार के कपड़े हो। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ आपको बहुत ज़्यादा जो है आकर्षण बना रहेगा, चाहे लग्जरी जीवन हो या अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो, इसके लिए आकर्षण बना रहेगा। ये स्थितियाँ यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। आपका निम्न मंगल बहुत ज़्यादा खराब है, बहुत ज़्यादा उठा हुआ है, तो क्षण भंगुर वाला गुस्सा आपके ऊपर बहुत ज़्यादा हावी रहने वाला है। बात बात पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ सकता है, लेकिन तुरंत रियलाइज कर लेंगे, लेकिन तब तक काम बिगड़ चुका होगा। तो इसके लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, इसमें उसका उपाय दूंगा, उसको जरूर करें। लेकिन आपका ऊपरी मंगल बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, कोई भी आपसे मिलेगा तो वो कंफर्टेबल फील करेगा। आपका बृहस्पति देखें तो बृहस्पति बहुत ज़्यादा ज़्यादा उभर रहा है, थोड़ा ईगो प्रॉब्लम ज़्यादा रह सकती है और हर समय कुछ ना कुछ खाते रहने की प्रवृत्ति हावी हो सकती है। तो इसको थोड़ा बैलेंस में लाने के लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। यहाँ पे अगर हम देखें, ये आपका शनि का पर्वत है। शनि यहाँ पे जब उभर जाता है तो बेवजह की चिंताएं व्यक्ति के जीवन में देता है या कुछ ऐसी वजहें पैदा करता है जिसके कारण थोड़ा तनाव बना रहे। इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया, इसके बारे में मैं पहले ही बता चुका हूँ। यहाँ पे अगर देखें, छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा बहुत ज़्यादा रहेगी। ये बहुत सुंदर चीज़ें हैं। आपके अंदर एक तो सेवा भाव बहुत अच्छा रहेगा, दूसरा जो है, जो जिसको हम कहते हैं कि व्यापारिक बुद्धि, वो बहुत अच्छी रहेगी और कम्युनिकेशन स्किल्स में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होगी जो आपकी सफलता के द्वार खोलेगी। वाणी की ताकत बहुत अच्छी रहने वाली है क्योंकि आपका बुद्ध बहुत सुंदर दिखाई दे रहा है, तो वाणी की ताकत बहुत अच्छी रहेगी और कहीं ना कहीं तन की सुंदरता भी बहुत अच्छी रहेगी क्योंकि ये पैकेजिंग का मालिक है, आगे जाके इसका लाभ होगा। चंद्रमा की स्थिति धीरे धीरे उभर रही है, इसका लाभ बहुत अच्छा होगा, बहुत सुंदर होगा और इस लाभ के कारण जीवन में आप सफल होंगे। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।